नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो सब सबके सामने आई है दोस्तों, वो है कि एनटीए ने जो ugc Net June 2020 का एग्जाम होना था दोस्तों, वो अब 16 सितंबर से लेकर के 25 सितंबर तक करने तय किए हैं। तो ऐसे में दोस्तों एक अच्छी खबर भी है हम सब के लिए कि हम सब लोगों को इंतजार था कि एनटीए का एग्जाम कब होगा कब होगा, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे थे कि एनटीए का जो एग्जाम है वो कहीं ना कहीं अभी भी नवंबर या दिसंबर में होगा, तो वो उस तरीके से तैयारियां नहीं कर रहे थे। तो दोस्तों अब हमारे सामने एक तरीके का एक लक्ष्य आ गया है कि अब हमने इस डेट के लिए खुद को प्रिपेयर करना है। तो बहुत सारे लोग अभी थोड़ा सा रिलैक्स हो, होके तैयारियां कर रहे थे दोस्तों, तो अब उनको अभी कमर कसने की क्या है ज़रूरत है। तो ऐसे में दोस्तों सबसे बड़ी बात तो यही आती है कि हम खुद को तैयार कैसे करें। चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि कौन सी वो नोटिफिकेशन है जिसमें ये चीज़ कही गई है कि हमारा जो एग्ज़ाम होगा, N T U G C NET का जो एग्ज़ाम होगा वो 16 सितंबर से होने जा रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, आप देख रहे होंगे जो है हमारे ये एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये जो चौथे नंबर पर देखिए UGC national eligibility test UGC NET June 2020। तो ये देख-, देखिए दोस्तों, पहली जो शिफ्ट में है, पहला जो है 16 से 18 सितंबर 2020, तो बीच में मे भी शायद छुट्टियां होंगी या इस तरीके से होगा, और उसके बाद 21 से 25। तो ये जो दो डेट्स दी गई हैं दोस्तों, इसके बीच में ही हमारा जो NTA ugc नेट का एग्ज़ाम होने जा रहा है। तो ये बहुत बड़ी खबर है दोस्तों हम सब के लिए। और अब हम देख लेते हैं कि ऐसे में हम खुद को तैयार कैसे करें। तो कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं दोस्तों जो हमें जिन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा इस एग्ज़ाम के लिए कि हम अपने को कैसे इस चीज़ के लिए प्रिपेयर करें। हालांकि यहाँ पर हम ये भी देख रहे हैं कि जो कोविड नाइन्टीन के चलते क्या है कि इस एग्ज़ाम को डिले किया गया था, लेकिन ऐसे में किस तरीके से ये एग्ज़ाम होगा ये देखना भी दिलचस्प रहेगा दोस्तों। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम इस एग्ज़ाम का या एक तरीके से अपोज करेंगे तो जितना टाइम हम अपोज करने में लगाएंगे दोस्तों, उतना टाइम अगर हम, हम स्टडी में लगाएंगे तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। तो इसलिए दोस्तों अब है एक ही काम हमारा कि हमारा जो ओनली ऑन फोकस होना चाहिए वो होना चाहिए हमारी 16 तारीख के ऊपर। जिस तरीके से अर्जुन अपने लक्ष्य के लिए क्या था, बिल्कुल प्रिपेयर था, उसी तरीके से हमें भी प्रिपेयर होने की ज़रूरत है। तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि हम खुद को तैयार कैसे करें। तो दो चार चीज़ें हैं दोस्तों जो मैं हमेशा जब भी एग्ज़ाम की तैयारियों के लिए जाता हूँ करता हूँ, या फिर कोई भी जो भी हम एग्ज़ाम में जाते हैं तो उस वक्त हमें इन चीज़ों का ध्यान बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अब हमारे लिए ये चीज़ें बेहद ज़रूरी हो गई हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ है कि कंसंट्रेशन। अब हमारा सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन या हमारा जो फोकस है वो किस पे होना चाहिए, हमारी पढ़ाई पे होना चाहिए। अभी का जो लगभग 20-25 दिन हमारे पास हैं दोस्तों, उनका हम सही यूटिलाइज़ करेंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम, जो भी हम N T U G C NET की तैयारियां कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ उठ के ही जा रहे हैं, हमने बहुत सारी चीज़ें पहले पढ़ी हुई हैं, तो हमें एक कंसंट्रेट करना है अब खुद को कि हमने दूसरी जगह से अपने ध्यान को भटकाना नहीं है। दूसरी चीज़ है दोस्तों जो मुझे लगता है कि ये चीज़ हमें करनी चाहिए, पॉजिटिवनेस। हमें बिल्कुल पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ना है। ये हड़बड़ाहट में नहीं कि इतने जल्दी एग्जाम आ गया तो हम इसको कैसे करें। हमें बिल्कुल सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना है कि इस तरीके से इस एग्जाम को हम कर सकते हैं। अगर आप अच्छी सोच के साथ जाएंगे तो निश्चित तौर पर एग्जाम अच्छा होगा। बी कॉन्फिडेंट, तो कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस तो चाहिए ही चाहिए दोस्तों हर एक चीज़ के लिए। तो अब विश्वास ये लेके चलो कि हमारा इस बार जेआरएफ होने वाला है, तो निश्चित तौर पर जेआरएफ हम क्लियर करेंगे दोस्तों। अगला है रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन से मेरा मतलब है कि दोस्तों हमें बिल्कुल रिलैक्स होके, मतलब जितनी भी हमारी और दिक्कतें हैं उनको छोड़ के हमें सिर्फ और सिर्फ अपने स्टडी के लिए ही ध्यान देना है, और इसलिए हमें थोड़ा सा रिलैक्स रहना पड़ेगा कि जो होगा देखा जाएगा, जस्ट चिल। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ एक चीज़ें हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें। शुक्रिया।